जादुई भिगोना। माँ मेरा रिजल्ट आ गया है। अच्छा, कितने नंबर बने हैं? माँ अस्सी प्रतिशत बने हैं। मैंने स्कूल में टॉप किया है। मेरी प्यारी माँ, मैं ट्वेल्थ के बाद रेगुलर कॉलेज में जाना चाहती हूँ। कॉलेज, क्या हुआ? माँ बोली, बेटा इन हालातों में कॉलेज कैसे जाया जा सकता है? क्या माँ अब तुम मुझे आगे पढ़ाई नहीं कराओगी? नहीं बेटा, मैंने ऐसा नहीं कहा। चल छोड़ो, अभी एडमिशन स्टार्ट भी नहीं हुए हैं, अभी टाइम है। इतने में तुम्हारे एडमिशन के लिए पैसे भी जोड़ लूँगी। अब ये सब छोड़, आज तुम अच्छे नंबर से पास हुई हो। मैं आज तुम्हारे लिए तुम्हारे पसंद का खाना बनाती हूँ। हाँ माँ, आज तुम कढ़ी चावल बनाना। वाह, आज मैं कढ़ी चावल खाऊंगी। ये सब बोलकर रामा रसोई में चल दी। उसने भिगोने में छाछ व दही डालकर बेसन डाला और मिलाना शुरू कर दिया। फिर उसे चूल्हे पर चढ़ा दिया। चलो अब मैं चावल भी बना देती हूँ। और अब कढ़ी बनने वाली है, इसके लिए पकौड़े भी तैयार कर लेती हूँ। अब कढ़ी तैयार हो गई। एक प्लेट में लेकर वह दिया के पास आती है और देती है। तब दिया खाकर बोलती हैं, वाह कढ़ी चावल में तुम्हारी कोई बराबरी नहीं कर सकता है। अगर तुम्हारे हाथ की कढ़ी चावल किसी रईस आदमी ने खा लिए तो वह तुम्हें फाइव स्टार होटल का सेफ बना देगा। हमेशा यही बोलती हो तुम। दिया को अपनी माँ के बने कढ़ी चावल बहुत पसंद थे। लो और खाना हो तो ले लो। नहीं माँ, तीन प्लेट खा ली है मैंने। चलो अब साई बाबा को भोग लगा दो। दिया का बाबा पास के गांव में चौकीदारी करता था। दिया और उसकी माँ बाजार सब्जी लाने चल देती है। दिया बाजार में जाती हुई बोलती है, माँ देखो ये टॉप कितनी प्यारी है। माँ बोली, चलो आगे। हाँ जानती हूँ, हम तो यहाँ सब्जी लेने आए। आगे चलकर वे देखते हैं कि एक गरीब औरत सड़क किनारे बैठी है और उनसे खाने को मांगती है। छोटी कुछ खाने को दे दो, मैं बहुत दुखी हूँ। पूर्ण विराम। तभी दिया बोलती है, माँ ये कितने गरीब हैं, हम सोचते हैं हम ही गरीब हैं, देखो। माँ तब उसको दस रुपए देती है। रमा भी गरीब थी, लेकिन उसको दूसरों की मदद करना अच्छा लगता था। अब ये सब्जी खरीदने लगती है और वे घर को जाती है।
तभी घर को देखकर वे हैरान हो जाती है। दिया और रामा घर को देखकर हैरान क्यों हुई, ये जानने के लिए देखिए अगला भाग पार्ट माइनस दो देखिए।